नमस्कार दोस्तों स्वागत है सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में सिंग पढ़नी की जड़ से सेहत को होने माले बेमिसाल फायदों के बारे में आप लोगों को बताया जा रहा है जियां दोस्तों सिंग पढ़नी एक प्रकार का होता है सिंग पढ़नी की जड़ों का इस्तमाल डाइबिटीज, बवासीर, किड्नी स्टोन, मुत्राशे के रोग और कई किस्म की बिमारियों को दूर करने के लिए उप्योग में लिया जाता है सिंग पढ़नी में पोटेशियम, फाइबर, मेगनिशियम, जिंक, केल्शिय बीटा के रोटिन और विटाविन सी बरपूर मातरा में पाय जाता है सिंग पढ़नी को अंग्रेजी में डेंडेलियों कहा जाता है तो चलिए दोस्तों अब आपको बताते हैं सिंग पढ़नी यानि की डेंडेलियों के कुछ बहतरेन फाइदों के बाने में दोस्तों करने से बोडी का इम्यून सिस्टम मजबूत बनता है शरीर को या फंगस और इंफेक्शन से बचाता है इसके लावा इसमें एंटी उक्सिडेंट और विटामिन सी ज्यादा मात्रा में पाय जाते हैं जिससे केंसर से बचने में मदद मिलती है इससे बुड़ापा भी जल्द नहीं आता है सिंग पढ़नी की जड़ों में विटामिन ए और सी ज्यादा मात्रा में होता है जो लीवर के लिए काफी फायदेबंद होता है यह लीवर को मजबूत बनाता है और उसमें हाइड्रेशन और इलेक्ट्रोलाइट के बेलेस में सुदार करता है यह पित को भी ब रोत को धीमा बना देते हैं और उसे बढ़ने से रोकता है इसके लावा दोस्तों सिंग पढ़नी की जड़ों के सेवन से भूग बढ़ने लगती है पाचन शक्ती में सुदार होता है और आतों के लिए विशेस रूप से लापकरी होती है यह पेट में एसिड और पित को ज कारों से बचाता है और ब्लोके इसको दूर करता है यह एक मुत्र वर्दक जड़ी उदी है जो किड्नी से फालतु नमक और जहरी लिपदारतों को बाहर निकाल देता है इसके लावा यह मुत्र प्रणाली में माइक्रोबियल को बढ़ने से रोकता है सिंग पढ़नी के हाई बलड प्रेशर को कम किया जा सकता है क्योंकि इसमें फाइबर और पोटेशियम पाये जाते हैं जो हाई बीपी को कम करने का काम करते हैं इसके अलावा सिंग पढ़नी की जड़ों में पालक के मुकाबले काफी ज़दा प्रोटीन पाये जाता है इसके अलावा यह दर् सिंग पढ़नी की जडोक से सेहत को होने वाले कुछ फायदों के बारे में जान का रहे हैं जी आँ दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना ही आपसे मुलकात होगी अगली वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्यार लगें बहुत बहुत धन्यावाद वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अगल नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दपाएं धन्यवाद